दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग शेक्सपियर के famous play, famous tragedy Macbeth का act one scene one discuss करेंगे। मैं इस वीडियो में आपको शेक्सपियर को ढंग से पढ़ना सिखाऊंगा कि ओल्ड इंग्लिश लैंग्वेज में भी अगर आपको टेक्स्ट दे दिया जाए तो आपको कैसे उसको पढ़ना है। काफ़ी सारे बच्चों के सिलेबस में ये मैकबेथ शामिल है। तो इस वीडियो में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं मैकबेथ का एक्ट वन सीन वन। दोस्तों, एक चीज आपको ध्यान में रखनी है शेक्सपियर को पढ़ने से पहले कि शेक्सपियर ने कभी भी अपने ड्रामास को इस तरीके से यह सोचकर नहीं लिखा कि स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे या कॉलेज में पढ़ने वाले बच्चे, डिपार्टमेंट्स में पढ़ने वाले बच्चे इसको अपने सिलेबस में पढ़ेंगे, बल्कि उन्होंने ये सोचकर लिखा था कि मुझे बस एक्टर्स के लिए डायलॉग्स लिखना है। मतलब स्टेज पर परफॉर्म करवाने वाली चीजें थी। आपने देखा होगा कई सारे स्कूलों में और कॉलेजेस में स्टेज पर परफॉर्म करवाया जाता है शेक्सपियर के ड्रामास को। तो आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो शेक्सपियर की एक स्क्रिप्ट है, ये समझ लो, मतलब ओल्ड इंग्लिश में लिखी हुई स्क्रिप्ट है और उसको हम लोग ट्रांसलेट करेंगे और मैं ढंग से आपको समझाऊंगा कि इसको पढ़ना कैसे है। ये उनके प्ले मैकबेथ की ओरिजिनल सीन की कॉपी है जो मैं आपको दिखा रहा हूं, ये स्क्रीन पर आपको जो दिख रही है। और आज जो हम पार्ट पढ़ने वाले हैं, मतलब सीन वन, वो इतना सा है दोस्तों। हाँ, वो इतना सा है और सिर्फ ये डायलॉग्स की फॉर्म में लिखा हुआ है। मैं सब आपको समझाऊंगा। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
दोस्तों, ये जो आपको अपनी स्क्रीन पर अभी दिख रही है ये ओरिजिनल प्ले की स्क्रिप्ट की कॉपी है। इसके अंदर आपको कुछ स्पेलिंग्स भी अलग सी दिखेगी, गलत नहीं है, अलग है। ये ओल्ड इंग्लिश लैंग्वेज में लिखी हुई स्पेलिंग्स है। जैसे ट्रेजेडी की स्पेलिंग देखो, हम कुछ और बोलते हैं, यहाँ पर जी ई डी I E लिखा हुआ है। तो हम लोग शुरू करते हैं हमारा टेक्स्ट। यहाँ पर लिखा हुआ है thunder and lightning enter three witches. Thunder and lightning का मतलब यह है कि मौसम बड़ा ख़राब है, बिजली कड़क रही है और इसी मौसम में, ख़राब मौसम में तीन विचेस एंटर होती है। विचेस का मतलब है दोस्तों यहाँ पर चुड़ैलें। तो इस प्ले को थोड़ा क्रीपी बनाने के लिए, हम कह सकते हैं डरावना बनाने के लिए, यहाँ पे शेक्सपियर ने तीन चुड़ैलों से शुरुआत की है। थंडर एंड लाइटनिंग और ख़राब मौसम है। ख़राब मौसम दिखाने का मतलब यह है कि माहौल थोड़ा और डरावना हो जाए। उस टाइम की एलिजाबेथन ऑडियंस जो थी वो ऐसी चीज़ों को बहुत पसंद करती थी और विश्वास भी करती थी। भाई साइंस ने इतनी तरक्की तो की नहीं थी, तो लोग भूत प्रेत में इन सब चीज़ों में बड़ा विश्वास करते थे। तो यहाँ पर तीन चुड़ैलें आपस में मिलती है और उनमें से फर्स्ट वाली विच बोलती है when shall we three meet again, मतलब अब हम तीनों फिर से कब मिलेंगे। इन थंडर, लाइटनिंग और इन रेन, या तो ख़राब मौसम में मिलेंगे या फिर लाइटनिंग मतलब बिजली कड़क रही होगी तब मिलेंगे, या फिर हम बारिश में मिलेंगे, हम तीनों कब मिलेंगे। ये फर्स्ट वाली विच बोलती है। अब यहाँ पर राइमिंग सेट करने के लिए अगेन और रेन वर्ड का यूज़ किया है, लेकिन यहाँ पर स्पेलिंग देखना आप, अगेन और रेन, आपको गलत लग रही होगी ये स्पेलिंग, लेकिन ये गलत स्पेलिंग नहीं है दोस्तों, ये पुराना तरीका है। ओल्ड इंग्लिश मतलब शेक्सपियर के टाइम से लेकर अभी तक मॉडर्न इंग्लिश यानी हमारे टाइम तक काफ़ी चेंज आ गया इंग्लिश के अंदर। तो फर्स्ट वाले विच ने, फर्स्ट वाली चुड़ैल ने जो सवाल पूछा हम लोग अब कब मिलेंगे दोबारा, तो उस बात का जवाब सेकंड वाली विच ने दिया, when the hurly burly is done.
शेक्सपियर ने यहाँ पर नंबर लिखा है, ये नहीं बोला कि ये सेकंड विच का डायलॉग है, नंबर लिखा है टू, यानी सेकंड विच बोल रही है ऐसा। मैंने आपको बताया था ना एक्टर्स के लिए स्क्रिप्ट लिखी थी तो एक्टर समझ जाते थे टू का मतलब सेकंड वाली विच है। तो सेकंड वाली विच बोलती है कि हम लोग तब मिलेंगे when the hurly burly is done, यानी जब ये लड़ाई और उथल पुथल का माहौल शांत हो जाएगा ना तब मिलेंगे। हर्ली बर्ली दोस्तों यहाँ पर इस वर्ड को हम हिंदी में उथल पुथल की तरह यूज़ कर सकते हैं, लड़ाई से जो उथल पुथल हो जाती है वैसे। अब शेक्सपियर को पढ़ते वक्त ऐसे बहुत सारे फ़ायदे हैं जो आपको मिलेंगे, बहुत सारे ऐसे ऐसे नए वर्ड्स आपको सीखने को मिलेंगे जो आपने कभी पहले सुने भी नहीं होंगे। When the hurly burly is done, when the battle's lost and won, मतलब जब ये उथल पुथल का माहौल शांत हो जाएगा और ये जो लड़ाई चल रही है, बैटल, बैटल की स्पेलिंग अलग है, तो बैटल जो चल रही है या तो इसमें कोई जीत जाएगा या फिर कोई हार जाएगा, इसके बाद हम लोग मिलेंगे। मतलब यहाँ पर उन चुड़ैलों को ये जो लड़ाई चल रही है, उथल पुथल का माहौल है, इससे कोई मतलब नहीं है। वो कह रहे हैं कि अगर कोई जीत जाता है या हार जाता है, एंड में जो भी जीते या हारे हमें कोई मतलब नहीं है, हम तो उसके बाद में मिलेंगे। अब दो विचेस बोल चुकी है तो तीसरी वाली विच बोलती है that will be at the set of sun, मतलब ये लड़ाई तो सूरज ढलने से पहले ही खत्म हो जाएगी। ये जो वर्ड है ई आर ई, इसका मतलब है बिफोर, सेट ऑफ सन का मतलब है सूरज ढलने से पहले, तो सूरज ढलने से पहले ये लड़ाई खत्म हो जाएगी। थर्ड वाली विच को विश्वास है। अब लिटरेचर के बच्चे यहाँ पर सन की स्पेलिंग को नोट करो दोस्तों, ये जो सन की स्पेलिंग है आप नोट करना, जॉन डन की एक पोएम है द सन राइजिंग, उसके अंदर सेम सी स्पेलिंग यूज की है जॉन डन ने। तो कहने का मतलब ये है कि आज की डेट में इंग्लिश लैंग्वेज ने अपने ऊपर से काफ़ी सारे फालतू लेटर्स को, जो फालतू लेटर्स का बोझ था उसको हल्का कर दिया। इसलिए हम इंग्लिश को आज वर्ल्ड की सबसे फ्लेक्सिबल लैंग्वेज बोलते हैं, जो काफ़ी सारी चीज़ों को अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेती है। आज हम सन को एस यू एन पढ़ते हैं, S U double N E नहीं पढ़ते। तो ठीक है, तीनों विचेस ने अपने अपने डायलॉग्स बोल लिए। अब वापस से फर्स्ट वाली विच बोलती है, यहाँ पर नंबर वन लिखा हुआ ना, वेयर द प्लेस, मतलब फर्स्ट वाली विच पूछ रही है कि हम कौन सी जगह पर मिलेंगे। तो सेकंड वाली विच बोलती है अपॉन द हीथ, मतलब एक ऐसी जगह पर मिलेंगे जहां बिल्कुल अनकल्टिवेटेड लैंड हो, बंजर एरिया, जमीन ऐसी हो बिल्कुल बंजर सी, मतलब जहां कोई आता जाता नहीं। हीथ वर्ड का मतलब है ऐसा बंजर एरिया जहां कोई आता जाता नहीं। There to meet with Macbeth, यहां पर थर्ड वाली विच बोलती है अच्छा तो इसका मतलब वहां पर हमें मैकबेथ भी मिल जाएगा। मैकबेथ इस कहानी का हीरो है दोस्तों। पहली बार मैकबेथ का नाम लिया थर्ड विच ने। जैसे ही इन तीनों की ये बात हुई तो अचानक से इन तीनों को अपने अपने पेट्स की आवाज़ सुनाई देती है। तो फ़र्स्ट वाली विच बोलती है आई कम ग्रे मैल्कन आ रही हूँ, आ रही हूँ ग्रे मैल्कन यहाँ पर ग्रे मैल्कन एक बिल्ली है दोस्तों। क्रीपी माहौल बनाने के लिए बिल्ली जैसा जानवर चूज़ किया है। फिर सेकंड वाली विच भी बोलती है कि मुझे भी पैडॉक बुला रहा है। पैडॉक यहाँ पर मेंढक या फ्रॉग या फिर टोड की तरह यूज़ किया जाता है। कोई मेंढक है, वो बुला रहा है। और थर्ड वाली विच भी बोलती है एनॉन, यानी उसे भी किसी पेट की आवाज़ आती है और वो तीनों विचेस वहाँ से उड़ने की तैयारी करती है। आने से पहले यहाँ पर तीनों विचेस एक राइमिंग कपलेट बोलती है, fair is fall fall is fair और through this fog and fill the air. इसका मतलब ये है, यानी हमें अक्सर जो अच्छा लगता है वो अंदर से ख़राब होता है और अक्सर जो हमें ख़राब लगता है वो अंदर से अच्छा होता है। वैसे इन सब चीज़ों से चुड़ैलों को कोई मतलब नहीं है, वो बोलती है कि चलो उड़कर चलें इस फॉग और फिल्दी एयर में, मतलब इस गंदी हवा में। इसलिए शेक्सपियर को पढ़ना लोग पसंद करते हैं दोस्तों। यहाँ पर एंड में इस सीन को ख़त्म करते करते एक ऐसी बात बोल दी शेक्सपियर ने जो बड़ी गहरी है कि जो अंदर से अच्छा लगता है वो अंदर से ख़राब होता है और अंदर से जो ख़राब लगता है वो अच्छा होता है। ह्यूमन नेचर भी कुछ ऐसा ही होता है। हमें देखने में बुरा लगता है वो अंदर से हो सकता है कि हमारा भला चाहता हो, और जो हमें अच्छा लगता है, बहुत प्यारा लगता है, वो न जाने कहाँ हमें धोखा देता हो। एक एक डायलॉग के यहाँ पर बहुत सारे बड़े बड़े मतलब निकलते हैं। यहीं पर ये सीन खत्म होता है और तीनों विचेस एग्जिट कर लेती है।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर लिया तो मैं उम्मीद करता हूं आपको ढंग से समझ में आया होगा एक्ट वन सीन वन। मैंने कुछ ग्राफिक्स भी यहाँ पर यूज किए थे। चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में।